जहिन दोस्तो मैं अमके चौधरी और आप देख रहे हैं एक्ट्विष्ट यमके दोस्तो आज बात कानपूर जनपत की रसूलाबाद बिधान सभा की रसूलाबाद बिधान सभा यसी आरच्छिस सीट है समाजवादी पार्टी ने यहां के पूर बिधायक कमलेश चनदिवाकर को रसूलाबाद से टिकट दिया है समाजवादी पार्टी की तरफ से जब से कमलेश चनदिवाकर को टिकट मिला है पूरे छेत्र में खुशी का महोल है कारकरताओं का उस्षाह देखते बन रहा है कमलेश चन दिवाकर रसूलाबाद से बिधायग रह चुके हैं छेत्र में अच्छा काम किये हैं जिसकी वज़ा से छेत्र के गलितों, वंचितों, सोसितों के बीच मुसल्मान समुदाय के बीच, जनरल लोग के बीच कमलेश चन दिवाकर की अच्छी वा मजबूत पकड़ है छेत्र में जनता के सुख दुख में हमेशा कमलेश चन दिवाकर खड़े रहते हैं समाजवादी पार्टी ने कमलेश चन्दिवाकर को रसूलाबाद से बिधान सभा प्रत्यासी घोसित किया है कमलेश चन्दिवाकर छेतर में लगातार सक्री हैं जनता के लिए लगातार कार कर रहे हैं कमलेश चन्दिवाकर के कारियों को देखकर ऐसा लग रहा है कि रसूलाबाद बिधान सभा से समाजवादी पार्टी के भावी बिधायक कमलेश चन्दिवाकर होंगी कमलेश चंदिवाकर जिनका छेत्र में एक्छत्र राज चलता है अपने कारियों वजनता की सेवा के दम पर मजबूत जनाधार है समाजवादी पाल्टी के राष्टी अध्यच अखले सियादों के मिशन वबिजन को रसूलाबाद बिधान सभा में जनजन तक पहुचाने वाले कमलेश चंदिवाकर रसूलाबाद बिधान सभा रिकार्ड मतों से जीत रहे हैं दोस्तों कमलेश चंदिवाकर अमबेटकर वादी मूब्मेंट के से जुड़े रहे हैं समाजवादी बिचारधारा को लगातार आगे बढ़ाने का काल कर रहे हैं छेत्र के लोग कमलेश चंदिवाकर को अपना बिधायक अभी से मान रहे हैं छेत्र के लोग कमलेश चन दिवाकर को खूब सपोर्ट कर रहे हैं दोस्तो चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करिए धन्यवाद